आजकल हमें कई यंग लीडर्स दिखते हैं जो हताश हो जाते हैं, ये भूल जाते हैं कि समय के साथ साथ वो आगे बढ़ सकते हैं। अगर आप थोड़ा मार्गदर्शन दे सकें तो उन्हें मदद मिलेगी।
मुझे लगता है कि आज जिन्हें हम लीडर्स कहते हैं, उनकी सबसे बड़ी समस्या ये है कि हम असल में लीडर्स नहीं बना रहे हैं, हम सिर्फ मैनेजर्स और सुपरवाइजर्स बना रहे हैं। वो बाहर आकर leader का रोल निभाने की कोशिश करते हैं और फिर जिंदगी भर दुख पाते हैं। मुझे यही देखने में आ रहा है, क्योंकि लीडरशिप आपकी महत्वाकांक्षाओं से नहीं आती। लीडरशिप आती है, पहले इसे समझते हैं। महत्वाकांक्षा का मतलब है कि आप अपनी इच्छाओं को बड़ा कर रहे हैं, जो कि वक्त की बर्बादी है, क्योंकि आपकी इच्छाएँ इस बात पर निर्भर करती हैं कि आपके आसपास क्या हो रहा है या अभी तक क्या हुआ है। आपकी इच्छा उसी का बढ़ा चढ़ा संस्करण होती है। आप ऐसी किसी चीज की इच्छा नहीं कर सकते जो आपने कभी देखी ना हो। आप सिर्फ उसी चीज की इच्छा करते हैं जिसे आपने देखा है, उसे थोड़ा बड़ा चढ़ाकर या बहुत ज्यादा बड़ा चढ़ाकर। ये इस पर डिपेंड करता है कि आप कौन हैं। लेकिन लीडरशिप यानी लोगों के एक समूह को या देश को या पूरी दुनिया को एक ऐसी दिशा और ऐसी जगह पर ले जाना जिसकी उन्होंने कभी कल्पना भी न की हो। अगर वो ऐसी कल्पना कर पाते तो आपकी जरूरत ही नहीं होती। उन्हें एक leader की जरूरत है, क्योंकि उसमें वो काबिलियत होनी चाहिए कि वो उन्हें वहाँ ले जा सके जहाँ उनकी कल्पना भी उन्हें न ले जा सके।
For this, a leader needs a profound sense of insight.
इसके लिए leader के पास एक गहरी अंतर्दृष्टि होनी चाहिए। अंतर्दृष्टि से मेरा मतलब है कि आप कुछ ऐसा देख सकें जो दूसरे नहीं देख सकते। लोग तरह-तरह के काम करना चाहते हैं, लेकिन वो खुद पर काम नहीं करना चाहते। अगर आपको लगता है कि आप जो कर रहे हैं वो महत्वपूर्ण है, तो जिंदगी में सबसे महत्वपूर्ण काम है खुद के ऊपर काम करना, अपने बोध की क्षमता को निखारना, वो देख पाने के काबिल बनना जो दूसरे नहीं देख सकते। आप जो करना चाहते हैं उसके बारे में आप में एक गहरी समझ हो। सवाल ये नहीं है कि मैं क्या करना चाहता हूं, बल्कि ये कि अभी सबसे ज्यादा किस चीज की जरूरत है। क्योंकि अगर आप वो करेंगे जिसकी जरूरत है, तभी वो लीडरशिप होगी। अगर मैं कुछ ऐसा करता हूं जिसमें सिर्फ मुझे रुचि है, तो पीछे कोई नहीं रहेगा, क्योंकि ये सब तो मेरे बारे में है। तो यंग लीडर्स, सबसे जरूरी बात यह है कि अपनी महत्वाकांक्षा के नाम पर अपनी इच्छाओं को मत बढ़ाइए, अपनी योग्यता को बढ़ाइए। अगर आप अपनी योग्यता को बढ़ाते रहेंगे तो जिस वक्त में भी हम जी रहे हैं, जो मौके हमारे सामने आते हैं, आप स्वाभाविक रूप से उसकी लय पकड़ लेंगे। अगर आपके अंदर जबरदस्त योग्यता है तो मुझे नहीं लगता कि दुनिया आपको गिरा पाएगी।